तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Aarti Classes में। साथियों, जैसा कि आपको पता है कि हम लोग एयरफोर्स और navy exam 2021 के लिए one word substitution का एक Top-100 सीरीज़ स्टार्ट किए हैं, जिसमें हम लगभग पिछले वीडियो में 30 वन वर्ड को कवर कर चुके हैं दोस्तों, ठीक है। तो आज लगभग हम सारे वन वर्ड, मतलब जितने भी वन वर्ड हम इस कराएंगे, लगभग 100 वन वर्ड कराएंगे, तो वो सौ, 100 पूरा इसमें हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो नमस्कार साथियों, मेरा नाम विशाल कुमार शर्मा है और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल Aarti Classes में। तो साथियों, क्लास शुरू करने से पहले आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि एक बार इसको शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्लास शुरू करेंगे <clears throat> और हो सके तो अंत तक क्लास में बना रहिएगा दोस्तों, ठीक है। और इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा और, और वो ग्रुप का नाम है, आ, आपको टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों का लिंक आपको पहले कमेंट में दिया गया है, आप वहां जाकर जुड़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम क्लास को शुरू करते हैं। तो लगभग हमने 30 क्वेश्चन को कवर कर लिया था। तो 30 क्वेश्चन के बाद हम लोग देखेंगे तो हमारा तीस, तीस क्वेश्चन को कवर कर, सॉरी 30 नहीं, शायद 25 क्वेश्चन हम लोग किए थे, ठीक है दोस्तों। तो शायद 25 क्वेश्चन हम लोग किए थे, आप लोगों के बारे में कंफर्म करके बता दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग 25 से आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन को, हम छब्बीसवें नंबर क्वेश्चन पढ़ाते हैं। लिखा है कि one who believes in fate, मतलब वो व्यक्ति जो भाग्य में, में, में विश्वास करता हो तो उसको क्या बोलते हैं, फेटलिस्ट बोलते हैं, भाग्यवादी उसको बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। और ये भी हो चुका था शायद मेरे हिसाब से, ठीक है। तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, हाँ हमारा यहाँ से क्वेश्चन शुरू होता है, ठीक है, 27 नंबर क्वेश्चन से शुरू होता है। आपको बताना है the murder of one's brother, मतलब अपने भाई की हत्या, अपने भाई की हत्या को एक शब्द में क्या बोलेंगे, तो उसको बोलेंगे फ्रेटिसाइड। क्या बोलेंगे, फ्रेटिसाइड इसको बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि killing of people in large numbers, मतलब किसी ग्रुप के लोगों को मार देना, मतलब बहुत सारे संख्या में लोगों को मार देना, उसको क्या बोलेंगे, तो उसको जेनोसाइड बोला जाता है, ठीक है, <clears throat> उसको जेनोसाइड बोला जाता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि the place और शेल्टर ऑफ एन एस्कीमो, मतलब आप लोग देखे होंगे कि पहाड़ी, अ, पहाड़ी क्षेत्रों में या फिर बर्फीले क्षेत्रों में लोग बर्फ़ के घर बनाकर रहते हैं, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, उसको इग्लू कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। और ये जितने भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं साथियों, ठीक है। तो इसको इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा और इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा। आज का जो हम, हम जितने भी 100 क्वेश्चन करेंगे इसका पीडीएफ आपको ग्रुप में दे दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इसका रिवीजन करते रहिएगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग शुरू करेंगे Top-100 ईडियम्स को, ठीक है। उसके बाद हम लोग ग्रामर के कुछ इंपॉर्टेंट रूल पढ़ेंगे और उसके बाद हमने, हमने कुछ सोचा है वो आपको मैं एक वीडियो लाकर बता दूंगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बताना है कि one who settles in another country, मतलब वह व्यक्ति जो दूसरे कंट्री में चला, मतलब यहाँ से दूसरे कंट्री में रहकर रहने चला जाता है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको इमिग्रेट बोलते हैं, इमिग्रेंट इसको बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। और आपको इमिग्रेंट और एमिग्रेंट में मैंने आपको अंतर बताया था पिछले वीडियो में, तो इसका आप लोग एक्सप्लेनेशन करके नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। साथियों एक बार इसको ज़रूर शेयर करें, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इसको बनाने में, इसको वीडियो को बनाने में। मेरा कुछ दिनों से तबीयत ख़राब चल रहा था इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था, लेकिन आज फाइनली मैंने सोचा कि अब थोड़ा ज़्यादा ही लेट हो रहा है तो वीडियो बना दिया जाए, ठीक है। तो आप लोगों के लिए क्लास लेकर आया हूँ, तो इसको जल्दी से इसको शेयर कीजिए दोस्तों, ठीक है। और आपको बताना है कमेंट बॉक्स में इमिग्रेंट और एमिग्रेंट का मतलब क्या होता है, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पढ़ाते हैं। हमारा एक तीसरा क्वेश्चन है कि one who can't be corrected, मतलब एक ऐसा चीज़ जिसको सही नहीं किया जा सके उसको क्या बोलते हैं, तो उसको इनकरिजिबल बोला जाता है दोस्तों, ठीक है, उसको इनकरिजिबल बोला जाता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, बताना है आपको कि स्पीच और a presentation made without previous preparation, मतलब एक ऐसा स्पीच जो हम बोलते हैं वो बिना किसी प्रीवियस प्रिपरेशन को हम बोल रहे हैं, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको एग्जाम्पटम्पोर या फिर इम्प्रॉम्प्ट बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। बड़ा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि तैंतीस नंबर की hand writing that can't be read, मतलब एक ऐसी हैंड राइटिंग जिसको हम पढ़ नहीं सकते, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको एलिजिबल बोलते हैं, इलिजिबल बोलते हैं उसको, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि a sound that can't be heard, मतलब एक ऐसा साउंड जिसको हम सुन नहीं सकते उसको इनऑडिबल कहा जाता है साथियों, ठीक है। हम अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं साथियों, एक बार इसको शेयर और सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करें दोस्तों, ठीक है, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। मैं आपका सभी का कमेंट देख रहा हूं और उसका रिप्लाई भी बहुत अच्छे से कर रहा हूं दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग एक बार इसको शेयर करें और इसको सब्सक्राइब लाइक जरूर करें दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बता रहा है आपको कि one who can't be corrected, तो इसको हम बता दिए इनकरेजेबल होता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, लिखा है हमारा कि something that is quickly and easily set on by fire and burned, मतलब एक ऐसी चीज़ जिसमें आग जल्दी से पकड़ लेती है तो उसको क्या बोलते हैं, उसको इनफ्लेमेबल बोलते हैं, ठीक है। और इनफ्लेमेबल का जो वर्ड मीनिंग है इसको अच्छे से देख लीजिएगा, ये पूछा जाता है, ठीक है, इसमें डबल एम होगा, <clears throat> ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि one who unable to pay his डेप्ट, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो जो ऋण लिया है, जो कर्ज लिया है, उसको फिर से पे नहीं कर पाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको इंसॉल्वेंट या फिर बैंकरप्ट बोलते हैं उसको, ठीक है, इंसॉल्वेंट या फिर बैंकरप्ट उसको बोलते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि इनेबिलिटी टू स्लीप, मतलब अनिद्रा, अनिद्रा को क्या बोलेंगे, तो इंसोमनिया अनिद्रा को बोला जाता है, मतलब नींद ना आना, इंसोमनिया उसको कहा जाता है एक वर्ड में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि one who does not speak और टॉक अ लॉट, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत कम बोलता है One who does not speak और टॉक अ लॉट, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत कम बोलते है उसको क्या बोलते हैं, इंट्रोवर्ट उसको बोला जाता है दोस्तों, या फिर उसको टैसीटर्न भी उसको कहा जाता है। इसका उल्टा क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा टाकेटिव, इसका उल्टा हो जाएगा गैरुलस, इसका उल्टा हो जाएगा, मतलब इसका एंटोनियम गैरुलस टाकेटिव हो जाएगा और इसका सिनोनियम क्या हो जाएगा, तो इंट्रोवर्ट या फिर इसको टैसीटर्न भी इसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अनेबल टू डिस्ट्रॉय और रिमूव्ड, मतलब एक ऐसी चीज़ जिसको हम न तो ख़त्म कर सकते हैं न ही उसको मिटा सकते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, तो उसको इन इरेडिकेबल कहा जाता है, इन इरेडिकेबल उसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम। हमारा अगला क्वेश्चन है कि a home for a dogs, मतलब कुत्तों के रहने की जगह को क्या बोलते हैं, तो उसको कैनल कहा जाता है, ठीक है, कुत्तों के रहने की जगह को कैनल कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि one who is good at languages, देखिए one who is good at languages मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो भाषाओं का ज्ञानी हो, भाषाओं में उसको रुचि हो, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको लिंग्विस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। पचास क्वेश्चन पूरा होते हैं मैं आपको एक बात बताऊंगा, बहुत ही आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि लिखा है कि the first speech made by a person, तो इसको मैडन कहा जाता है, ठीक है, मैडन इसको कहा जाता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि पेपर रिटर्न बाय हैंड, मतलब एक ऐसी पेपर, एक ऐसी कागज़ जिस पर हम हाथ से लिखते हैं या फिर हाथ से लिखा गया हो, उसको क्या बोलते हैं, उसको मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, मैन्यूस्क्रिप्ट इसको कहा जाता है दोस्तों। जल्दी से आप लोग एक बार इसको शेयर करें, अपने दोस्तों को बुला लें, अपने WhatsApp group, Facebook group, Telegram group, जहां भी आप जुड़े हुए हैं एक बार इसको शेयर करें दोस्तों, ठीक है, क्योंकि आप, आप लोग हैं तो हम लोग हैं <clears throat> और आप लोग के लिए ये सब किया जा रहा है, ठीक है। तो एक बार इसको जल्दी से शेयर करके आइए, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोग इसको शेयर कर चुके होंगे। अगले क्वेश्चन पाते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि brutal slaughter of many people, मतलब एक ऐसी चीज़ जिसमें नरसंहार हो जाए, ठीक है, तो उसको मैसेकर कहा जाता है। मतलब एक जैसे आप, आपको पता है जलियांवाला बाग हत्याकांड, तो उसमें नरसंहार हुआ था, ठीक है, तो उसको मैसेकर बोलते हैं, मतलब किसी एक स्थान पर बहुत सारे लोगों को मार देना, ठीक है, तो उसको मैसेकर कहा जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि a place where money is coined, मतलब सिक्कों बन, जो सिक्का बनता है उस सिक्के को बनने की जगह को क्या कहते हैं, तो सिक्के के बनने की जगह को मिंट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, मिंट। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। और अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि वन हु हेट्स मैनकाइंड, मतलब जो मानव जाति से जो मानव जाति से जो हेट करता हो, मतलब नफरत करता हो, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको मिसानथ्रोप कहा जाता है, मिसानथ्रोप कहा जाता है इसको, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि पर्सन हु हेट्स वुमेन, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो औरतों से नफरत करता हो तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको मिसोगाइनिस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। एक ऐसा व्यक्ति जो औरतों से नफरत करता हो उसको उसको मिसोगाइनिस्ट कहा जाता है साथियों, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि one who believes in a single god, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो सिर्फ एक गॉड में विश्वास रखता हो, वो मानता है कि भाई दुनिया में जितने भी गॉड हैं वो सिर्फ एक ही है, एक से ज़्यादा भगवान नहीं है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको मोनोथिस्ट कहा जाता है दोस्तों। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो इसको ट्रिपल स्टार दीजिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि one who is known widely but usually unfavourably, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो वाइडली बट यूजुअली अनफेवरेबली, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कुख्यात हो, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको नोटोरियस बोलते हैं। जो अपने बुरे कामों के लिए प्रचलित हो तो उसको नोटोरियस कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि पचासवें क्वेश्चन को कंप्लीट करते हैं मैं आपको एक बात बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वो बात यह है दोस्तों कि अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किए हैं तो दोनों तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप वहाँ जाकर ज्वाइन कर लीजिए दोस्तों। तो मैं ये ज्वाइन करने के लिए क्यों कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि वहाँ पर रोज़ तरह तरह के quizs होते रहते हैं, कभी इंग्लिश का हो गया, कभी जीके का हो गया, तो ये सारे के सारे एयरफोर्स और नेवी से रिलेटेड सारे quizs होते हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग जाकर वहाँ पर ज्वाइन कीजिए, ठीक है। और कल से आपका क्विज़, मतलब क्विज़ तो आज भी हुआ है, ठीक है, लेकिन कल से आप अगर आप ज्वाइन कर लेंगे अच्छे से तो कल से आपका क्विज़ की संख्या बढ़ा दी जाएगी। मतलब दिन में दो बार क्विज़ होता था तो तीन चार बार अब क्विज़ होने लगेगा दोस्तों, ठीक है। तो दोनों आपको लिंक दिया गया है, व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप का, तो टेलीग्राम ग्रुप में आप, आप जाकर ज्वाइन कर सकते हैं और वहीं पर इसका पीडीएफ भी मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि कलेक्शन ऑफ कॉइन्स, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो सिक्कों को संग्रह करता है तो उसको क्या बोलते हैं? न्यूमिस्मेटिक बोलते हैं उसको, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि one who is all powerful, all powerful, एक मिनट दोस्तों, यहाँ पर यहाँ पर ये होगा वन हु इज एवरी, मतलब वो ऑमनीपोटेंट, हाँ सही है, सही है, बिल्कुल सही है। आपको बताना है आपको कि one who is all power मतलब जो सबसे सबसे शक्तिशाली हो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको ऑमनीपोटेंट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन आपको बताना है कि one who is present everywhere, ठीक है, तो उसको ओमनी प्रेजेंट बोलते हैं। ओमनी प्रेजेंट जो सब जगह उपस्थित हो, जैसे कि भगवान, भगवान सब जगह से उपस्थित हैं, तो इसको ओमनी प्रेजेंट बोल, बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि one who looks at bright side of things, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा पॉजिटिव सोचता हो, तो उसको ऑप्टिमिस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। उसको आशावादी या फिर ऑप्टिमिस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि अ ग्रुप ऑफ फॉक्सेस और डॉग्स, मतलब एक डॉग का झुंड या फिर लोमड़ी का झुंड, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको पैक कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। पैक इसको कहा जाता है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है a supposed cure for all diseases और प्रॉब्लम, मतलब एक ऐसी दवा जो सारे बीमारियों के में काम आए, मतलब रामबाण इसको कहा जाता है, तो उसको पैनाकिया कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको पूछने के चांस कुछ ज़्यादा ही लग रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि मर्डर ऑफ फादर, मतलब पिता की हत्या, तो पिता की हत्या को कहते हैं पैट्रिसाइड। क्या बोलते हैं? पिता की हत्या को पैट्रिसाइड बोलते हैं। और मैंने आपको कुछ देर पहले बताया भाई की हत्या, मतलब अपने भाई की हत्या को क्या बोलते हैं, तो उसको नीचे कमेंट बॉक्स में इसको जरूर बताइए दोस्तों, ठीक है। मैं आप सभी का कमेंट का रिप्लाई प्रॉपर तरीके से दे रहा हूँ। आप लोग हमारे साथ, आ-, आप लोग 100 क्वेश्चन तक बने रहिए। उम्मीद है कि सारे के सारे क्वेश्चन इसी में से ही पूछे जाएंगे दोस्तों, ठीक है। इसके बाद मैं कुछ और कराऊंगा तो उसमें से भी क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ और आप लोग एक बार इसको शेयर ज़रूर करें दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि one who goes on foot, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो, एक ऐसा चीज़ या फिर एक ऐसा व्यक्ति जो पैदल चलता हो, तो उसको पेडेस्ट्रियन कहते हैं, ठीक है। पेडेस्ट्रियन उसको कहा जाता है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि वेरी निगेटिव पर्सन या फिर somebody who always accept expects to worst the happen, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा गलत सोचता है, उसके मन में गलत विचार हो, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको पैसिमिस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया आशावादी, ठीक है। तो आशावादी को क्या बोलेंगे हम, तो आशावादी को बोलेंगे ऑप्टिमिस्ट, ठीक है। और उसके उल्टा क्या होता है, पैसिमिस्ट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि वन हु लव्स मैनकाइंड, मतलब मानव जाति से प्रेम करने वाला, तो उसको क्या बोलते हैं, फिलांथ्रोपिस्ट इसको बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी मैंने आपको कुछ देर पहले बताया कि वन हु हेट्स मैनकाइंड, ठीक है, तो उसको मिसांथ्रोपिस्ट बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। फिलांथ्रोपिस्ट और मिसांथ्रोपिस्ट, ये दोनों अंतर, इन दोनों वर्ड को आप लोग याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि बताना है आपको कि one who collects and studies stamps, मतलब जो पोस्ट स्टैम्प्स होते हैं, पोस्टल स्टैम्प्स होते हैं, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करने वाला, उनको स्टडी करने वाला या फिर उनको कलेक्ट करने वाला, जो पोस्टल टिकट होते हैं, जो पोस्टल स्टैम्प्स होते हैं, उनके बारे में जानकारी करने वाला या फिर उनके बारे में पढ़-, पढ़ने वाला या फिर उनको कलेक्ट करने वाला, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको फिलेटलेटिस्ट बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं, फिलेटलेटिस्ट को बोलते हैं दोस्तों, ठीक है।
चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि a person who likes और एडमायर्स वुमेन, मतलब एक ऐसे व्यक्ति जो औरतों को उचित दर्जा देता है, मतलब उसको लाइक करता है, तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं फिलोगाइनिस्ट, ठीक है। और जो व्यक्ति औरतों से घृणा करता हो, औरतों से नफरत करता हो, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको मिसोगाइनिस्ट बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इन दोनों को वर्ड को आप लोग याद रखिएगा, मिसोगाइनिस्ट और फिलोगाइनिस्ट, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि one who knows many languages, one who knows many languages, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत सारे लैंग्वेजेस को जानता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको पॉलीग्लॉट बोलते हैं। और एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत सारे लैंग्वेजेस पर अध्ययन करता हो, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको लिंग्विस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो पॉलीग्लॉट और लिंग्विस्ट, इन दोनों वर्ड में आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूजन मत कीजिएगा दोस्तों। तो उम्मीद है ये आप लोगों को समझ में आ रहा है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि वाटर फिट टू ड्रिंकेबल, ठीक है, मतलब ऐसा पानी जिस जिसको हम पी सकते हैं, तो उसको क्या बोलेंगे? तो उसको पोर्टेबल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है कि आपको कि टू मच ऑफिशियल और ब्यूरोक्रेटिक फॉर्मेलिटी, मतलब बहुत सारे कागज़ पत्र वाले काम, मतलब जो ऑफिशियल काम होते हैं, जैसे कि सरकारी काम हो गया, वो बहुत सारे ऑफिशियल काम होते हैं उसमें, ठीक है। मान लीजिए कि आपका एयरफोर्स में जॉब लग गया तो उसके पहले बहुत सारे ऑफिशियल्स काम होते हैं उसमें, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको रेड टेपिज्म, मतलब लाल फीताशाही उसको हिंदी में कहा जाता है दोस्तों। आप बोलते हैं ना कि ये बहुत ही रेड टेपिज्म काम है, इसमें बहुत सारे ऑफिशियल्स सिग्नेचर लगते हैं, बहुत सारे ऑफिशियल स्टैम्प्स लगते हैं, ठीक है। तो इसको रेड टेपिज्म कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आपको बताना है कि वन हु स्पीक्स लेस, मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था कि वह व्यक्ति जो बहुत कम बोलता है उसको क्या बोलते हैं हम? उसको बोलते हैं रेटिसेंट, या फिर उसको बोलते हैं रेटिसेंट, या फिर मैंने आपको एक वर्ड बताया था वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है दोस्तों, ठीक है। या फिर उसको टेसीटर्न भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, बहुत कम बोलने वाला टेसीटर्न या फिर रेटिसेंट। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। <coughs> सॉरी, अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि one who helps others in need, हमारे सोनू सूद जी हैं, ठीक है। तो सोनू सूद जी क्या है? एक सेमेरिटन है, मतलब वह ऐसे व्यक्ति हैं जो इस महामारी में दूसरों की हेल्प कर रहे हैं उनके ज़रूरतों के अनुसार, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको सेमेरिटन बोलते हैं। सोनू सूद जी को इसको याद कर सकते हैं, एस से सोनू सूद और एस से सेमेरिटन, तो इसको आप लोग ऐसे याद कर सकते हैं कि one who helps others in need, तो उसको सेमेरिटन कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि one who walks in sleep, मतलब आप लोग देखते होंगे कि बहुत सारे लोग एक ऐसी बीमारी से मतलब ग्रसित हैं कि वो नींद में चलते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? उसको सोमनाम्बुलिस्ट बोलते हैं, ठीक है। सोमनाम्बुलिस्ट मतलब नींद में चलने वाला, ठीक है। और one who talks in sleep, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो नींद में बोलता हो, मतलब उसको बड़बड़ाता हो, नींद में बड़बड़ाता हो, तो उसको क्या बोलते हैं? तो सोम सोमनिलोक्विस्ट इसको कहा जाता है। तो सोमनाम्बुलिस्ट और सोमनिलोक्विस्ट ये दोनों ही इंपॉर्टेंट वर्ड है दोस्तों, ठीक है। इंपॉर्टेंट तो सारे हैं इसमें, जितने भी मैं सौ क्वेश्चन कर रहा हूँ ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना आपको कि a person who is blamed for the wrong doings of other, मतलब बलि का बकरा, मतलब कर कोई, मतलब मान लीजिए कोई अपराधी है, वो कुछ अपराध करके चला गया लेकिन उसका ब्लेम किसी दूसरे पर आ गया, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको एस्केप गॉड कहा जाता है दोस्तों, उसको बलि का बकरा कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना आपको कि being able to pay one's डेप्ट, तो इसको सॉल्वेंट कहा जाता है। तो इसका मतलब आप लोग समझ चुके होंगे कि एक ऐसा व्यक्ति जो अपना ऋण दे सके, तो मैंने आपको कुछ देर पहले बताया था कि ऐसा एक ऐसा व्यक्ति जो अपना ऋण न दे सके उसको इंसॉल्वेंट कहा जाता है, लेकिन इंसॉल्वेंट और बैंकरप्ट उसको कहा जाता है, दिवालिया उसको हिंदी में कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। लेकिन एक ऐसा व्यक्ति जो अपना ऋण दे सके उसको सॉल्वेंट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इंसॉल्वेंट और सॉल्वेंट में आपको अंतर अच्छे से स्पष्ट हो चुका होगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना है आपको कि one who believe in God, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान में विश्वास करता हो उसको क्या बोलते हैं, उसको थीस्ट कहा जाता है दोस्तों, थीस्ट, ठीक है। तो शायद ये मैंने पिछले बार पिछले वीडियो में करा चुका हूँ, तो इसका एक और मैंने एक वर्ड बताया था, ठीक है। तो वर्ड आपको कमेंट बॉक्स में बताना है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना है आपको कि a man whose wife has died, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसकी पत्नी मर चुकी हो उसको विडोवर बोलते हैं, उसको हिंदी में विधुर कहा जाता है, ठीक है। और एक ऐसा औरत, एक ऐसी औरत जिसके पति मर चुके हैं तो उसको विधवा बोलते हैं और इसको इंग्लिश में विडो कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। विडोवर और विडो दोनों में अंतर आपको स्पष्ट हो चुका होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि द हाईएस्ट पॉइंट, तो इसको बोलते हैं जेनिथ, ठीक है। जेनिथ, पीक, पिनेकल, ये सब इसके हाईएस्ट मतलब इसके सिनोनियम है, ठीक है। जेनिथ, पीक, पिनेकल, ये सब इसके सिनोनियम है। तो हाईएस्ट पॉइंट को जेनिथ कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि क्रीचर हु ईट्स मीट, मतलब एक ऐसा जानवर व्यक्ति जो मीट खाता हो तो उसको कार्निवर कहा जाता है, मांसाहारी इसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए साथियों एक बार आप लोग इसको शेयर करके जरूर आइए, जल्दी से इसको शेयर कीजिए, तो शेयर कर दीजिए। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया इस वीडियो को तो एक बार लाइक इसको जरूर करें दोस्तों, ठीक है। तो जल्दी से इसको अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप, जहाँ भी आप जुड़े हुए हैं एक बार इसको शेयर करके जरूर आइए। इसको शेयर साथियों जरूर कीजिए दोस्तों, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इस वीडियो को बनाने में। <coughs> सॉरी, मेरा थोड़ा तबीयत भी ख़राब है, लेकिन मैं फिर भी आपको वीडियो बना रहा हूँ, तो इसका मतलब आप लोग इसको, इसका एक बार इसको शेयर ज़रूर करें दोस्तों, ठीक है। तो <clears throat> सॉरी, तो इसको एक बार आप लोग शेयर इसको जरूर करें दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि sudden change by sudden change of government by force, मतलब आप लोग सुने होंगे तालिबान में कुछ हुआ था, ठीक है। तो तालिबान में क्या हुआ था, तख्ता पलट हुआ था, मतलब सेना के द्वारा गवर्नमेंट को गिरा देना, तो उसको तख्ता पलट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो उसको इंग्लिश में कॉप कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना आपको कि something which is easily breakable, sorry दोस्तों, something which is easily breakable, तो इसको फ्रेजाइल कहा जाता है, ठीक है। फ्रेजाइल या फिर ब्रूटल, मतलब एक ऐसा चीज़ जो जिसको हम आसानी से तोड़ सकें, जैसे कि शीशा हो गया, वे ये हम आसानी से तोड़ सकते हैं इसको, या फिर आसानी से ये टूट सकता है, तो फ्रेजाइल इसको या फिर ब्रूटल इसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना आपको कि raising silk worms in order to obtain raw silk, मतलब रेशम का जो खेती होता है इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इसको सेरीकल्चर कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि a government by the official, मतलब एक ऐसी <coughs> सरकार जो ऑफिसर्स के द्वारा चले, तो उसको ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि place where wine is made, मतलब एक ऐसी जगह जहाँ पर शराब बनती हो, तो उसको क्या बोलते हैं, ब्रेवरी उसको कहा जाता है दोस्तों। वाइन इज मेड उसको ब्रेवरी कहा जाता है, ठीक है। आपको बताना है अगला क्वेश्चन कि फियर ऑफ हाइट, मतलब आप लोग बहुत सारे लोगों को देखे होंगे कि कुछ लोग होते हैं कि जो ऊंचाई से नहीं डरते हैं और कुछ लोग होते हैं जो ऊंचाई से बहुत ज़्यादा डरते हैं, ठीक है। तो जो ऊंचाई से डरते हैं उस, उस डर को क्या कहते हैं, तो उस डर को एक्रोफोबिया कहा जाता है दोस्तों। ऊंचाई से डर को एक्रोफोबिया कहा जाता है दोस्तों साथियों, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि an instrument use to record sound, मतलब एक ऐसी चीज़, एक ऐसी इंस्ट्रूमेंट, एक ऐसा यंत्र जिसमें, जिससे हम साउंड को रिकॉर्ड कर सकें, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको फोनोग्राफ कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। फोनोग्राफ कहा जाता है साथियों, ठीक है। तो मैं आपको फिर से एक बार बता दूं कि इसका पीडीएफ आपको चाहते हैं तो पीडीएफ आपको ग्रुप में मिलेगा। कौन सा ग्रुप में, तो दो ग्रुप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप। और थोड़ी देर में इसका पीडीएफ आपको लगभग नौ बजे इसका पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बताना है आपको कि killing of whole group of people, ये फिर मैं आपको करा सकता करा चुका हूँ, ये रिपीटेड है, इसको जेनोसाइड कहा जाता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि one who cuts precious stones, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो एक मिनट, तो बताना है आपको कि एक ऐसा व्यक्ति जो महंगे पत्थर को काटता है, आप लोग सुना होगा कि सुनार होता है, लोहार होता है, तो वैसे ही आपको बताना है कि एक ऐसा व्यक्ति जो महंगे पत्थर को काट कर उससे सुंदर सुंदर आभूषण या फिर मूर्ति को बनाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, तो उसको लैपिडिस्ट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना है आपको कि one who possesses many talents, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास बहुत सारे टैलेंट हो तो उसको वर्सेटाइल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, बहुमुखी इसको कहा जाता है हिंदी में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको लॉस ऑफ मेमोरी, तो इसको एमनेसिया कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। गजनी फिल्म आप लोग देखे होंगे, उसको एमनेसिया रहता है, वो अपना मेमोरी लॉस कर देता है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि speech delivered without any preparation, ये भी रिपीटेड है, एग्जाम ये एक्सटेम्पोर इसको बोलते हैं, और इस लगभग मैंने इसको शुरू में ही कराया था दोस्तों, ठीक है। तो एग्जाम्पोर और एक और मैंने वर्ड बताया था, तो दोनों वर्ड आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जो लाइव चैट चल रहा है उसमें लिखिए और इसको अच्छे से याद कीजिए। मैं आपका कमेंट का, सभी कमेंट का रिप्लाई प्रॉपर तरीके से दे रहा हूँ दोस्तों, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि list of books and other articles, मतलब किताबों की सूची या फिर सामानों की सूची को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, तो उसको कैटलॉग कहा जाता है दोस्तों। और कैटलॉग की जो स्पेलिंग इसको याद रखिएगा, ये पूछता है C A T A L O G U E, ठीक है, C A T A L O G U E इसको लिखा जाता है दोस्तों, कैटलॉग इसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि a person who dies for his country, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो अपने देश के लिए शहीद होता हो तो उसको मार्टेयर को उसको कहा जाता है। क्या कहते हैं? मार्टर इसको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि मर्डर ऑफ अ मैन, मतलब किसी आदमी की हत्या, तो इसको होमिसाइड कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। हमारा नब्बे क्वेश्चन लगभग कंप्लीट हो चुका है और नब्बे क्वेश्चन में आप लोग कहीं भी कोई दिक्कत हो तो नीचे जब ये क्लास ख़त्म हो जाएगी तो नीचे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखिएगा और अपना फीडबैक में भी जरूर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। मैं उसका रिप्लाई बहुत जल्दी करने की कोशिश करूंगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि वन हु हेट्स मैरिज, तो उसको मिसोगाइनिस्ट कहते हैं, मतलब जो शादियों से घृणा करता हो उसको मिसोगाइनिस्ट भी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन लिखा है कि स्टडी ऑफ बर्ड्स, मतलब चिड़ियाओं का अध्ययन, उसको क्या बोलते हैं, तो उसको ऑर्निथोलॉजी कहते हैं, ठीक है। ऑर्निथोलॉजी, चिड़ियाओं का अध्ययन ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है बताना है आपको कि वन हु लव्स बुक, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो किताबों से प्रेम करता हो और उसको पढ़ना चाहता हो, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बिब्लियोफाइल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है, बिब्लियोफाइल, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि किलिंग ऑफ वंस वाइफ, मतलब अपने पत्नी की हत्या, उसको क्या बोलते हैं? तो उसको यज्ञसरीसाइड बोलते हैं, उसको यज्ञसरीसाइड, ठीक है। तो मैंने आपको लगभग चार पांच, अ, <clears throat> साइड का जो ये है साइड, इसका रूट वर्ड का मैंने क्वेश्चन, अ, वर्ड बता दिया है, लगभग फादर, ब्रदर, वाइफ और एक और शायद मैंने बताया, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और उम्मीद है कि इसका आप लोग नोट्स अपने कॉपी में बना रहे होंगे। अगर आप लोग नोट्स नहीं बना रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन आप, आप नोट्स बना रहे हैं तो इसका ये सब सारे जितने भी मैं, मैं बता रहा हूँ ये सारे आपको याद होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं, ठीक है। वरना मैं आपको पीडीएफ तो दूंगा ही। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन बताना है आपको कि a wild and noisy disorder, मतलब शोरगुल, हल्ला गुल्ला, उसको क्या बोलते हैं? उसको पेंडेमोनियम कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि वन हु हेट्स मैनकाइंड, तो उसको फिलांथ्रोपिस्ट बोलते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अ नंबर ऑफ शिप्स, मतलब अ लार्ज नंबर शिप्स, ठीक है, मतलब बहुत सारे जहाज़ों की संख्या को क्या बोलते हैं? बहुत सारे जहाज, पानी जहाज हैं, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे? तो उसको बोलते हैं फ्लीट, ठीक है, जहाज़ों के समूह को फ्लीट कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। आपको बताना है कि जो जहाज़ चलाते हैं उनके समूह को क्या बोलते हैं, ठीक है, जो पानी जहाज़ चलाते हैं उनके समूह को क्या बोलते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि अ वार ऑफ रिलीजियस, मतलब धर्म युद्ध, धर्म युद्ध को क्या बोलेंगे? तो उसको क्रूसेड कहा जाता है दोस्तों। वार ऑफ रिलीजियस, धर्म युद्ध को क्रूसेड कहा जाता है साथियों, ठीक है। हमारा अगला क्वेश्चन पाते हैं। हमारा सेकंड लास्ट आज का क्वेश्चन है कि one who is easily deceived, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसको हम आसानी से उसको हम कुछ भी बोल सकते, मतलब वो भोला भाला इंसान है, उसको हम कुछ भी कर सकते, आसानी से उसको फंसा लें अपने जाल में, उसको गलीबल कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। गलीबल, डिसीव्ड मतलब उसको फंसाना या फिर कुछ उसको आसानी से कुछ भी कर देना, उसको उसको गलीबल कहा जाता है दोस्तों। गलीबल को हिंदी में भोला भाला सीधा साधा कहा जाता है साथियों, ठीक है। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, बताना है आपको कि अ पर्सन हु गैम्बल्स और बेट्स, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो जुआ खेलता हो या फिर जो सट्टा लगाता हो। तो आजकल तो आईपीएल चल रहा है भाई, बहुत सारे लोग सट्टे लगा रहे हैं, तो बताना है आपको तो उनको पंटर कहा जाता है दोस्तों। क्या कहा जाता है? पंटर उनको कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। तो आज का हमारा क्लास यहीं ख़त्म होता है। लगभग हमने 100 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा। तो दोस्तों ये क्लास आपको कैसा लगा एक बार इसको अपने, अपना फीडबैक हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ऑफलाइन कमेंट में ज़रूर दीजिएगा और हो सके तो इसको अपने टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और जितने भी आप लोग ग्रुप में जुड़े हुए हैं सोशल मीडिया में इसको शेयर करें और बहुत सारे बच्चों को उसमें बताएं कि यहाँ पर Top-100 One Word की जो सीरीज़ है वो कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए साथियों, आज का हम यहीं रखते हैं, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और इसका पीडीएफ आपको थोड़ी देर में ग्रुप में दे दिया जाएगा। तो चलिए वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।